लेओ नमस्कार सिस्ट्रीकाल वड़त कम दोस्तों मैं दिपका प्रीजी कूकिंग में आपका ग्वागत करती हूँ आज मैं आपको बता हूँगी कवार की फली कैसे बना पड़ाएं कवार की फली बनाने के लिए हमें चाहिए कवार की कटी हुई पली, चार से पाच कटे हुए टमाटर, अल्दी, मिर्च, रमक, जीरा, दस से बारा लसन की कलियों और एक टुकड़ा अद्रक कुकर में दो कर्ची, ओईल लेए उसमें अद्रक और लसन के पेस्ट को डाल दे वन फोर्ट स्पून जीरा डालिएंगे और अच्ची तरह से घुमाते रहेंगे जब तक अद्रक और लसन का पेस्ट गूल्डन ब्राउन ना हो जाए ये देखिए अब हमारे अद्रक और लसन का पेस्ट गूल्डन ब्राउन हो गया है वन फोर्ट स्पून बेगी मिर्च टालेंगे एक चम्मच हल्दी डालेंगे और सब चीजों को अच्छी तरह से मिलाएंगे अब हम कटी हुई फली डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और सब चीजों को अच्छी तरह से मिलाएंगे हम फली को तब तक दुमाते रहेंगे जब तक उसका कलर चेंज अब हमारी फली का तलर चेंज हो गया है इसमें गटे हुए टमाटर डालेंगे और अच्छी तरह से मिलाएंगे और अच्छी तरह दस से पंद्रा मिनट मीडियम प्लेंपे पकाएंगे अब आदा ग्लास पानी डालकर साथ से आठ सीटी लगवकर पली को गलाएंगे यह देखिए अब हमारी फली गल गई है एक पैन में थोड़ा सा घी लेंगे उसमें वन फोर स्पून देगी मिड्च टालकर उपर से तड़का लगाकर सर्फ करेंगे अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक करना ना भूले और नीचे बने लाल बटन को दबा कर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरे आने वरी सभी वीडियो की नोटिफिकेशन्स आपको मिलेंगे तिरहें तेंक्यू